कि यहां में धर्मेन सर फ्रॉम डेयल सेंट डॉक्टर मुखरीज निर्देली बच्चा हमने बहुत दिनों से एक रिसर्च किया है और एक प्लान बनाया कि ऐसा कौन सा काम करें ऐसा कौन सा वीडियो बनाये ऐसा कौन सा बेसिक प्राओं कि आपको अंग्रेजी आ जाए बहु से लेके 10 तक तो हम लोग आज से बनायेंगे और हर अल्टरनेट या हर डेली आपको मिलता रहेगा तो आखिर ऐसा कौन सा प्राइप पढ़ें कि अंग्रेजी हम लोग सिख जाएं बिल्कु बेसिक से स्ट्रॉंग हो जाएं तो चलिए पहते हैं ऐसा क्या प्राजाएं कि आज ए नहीं कि अमनों का स्ट्रॉंग हो जाएं और दिखते एक करकि सबसे पलिए बात को प्रेजी मिसी के लिए निगी एंग्विस एंगी फललो के देखिए गेस्टे लिस में न大家好 wär नेकर लेकर सबस्थाइए फॉन गया हिए आर एक वर्ड़ ए अलफा क्या कि और एक वर जूसे प्रहारोंच को तक आपकी अंदर को ही इजिटेस्टन नहों हो находится, बिल्कुल एक एक चीज, एक चीज सीख जिघसे, कि हालफ वेट बोलेगे आलफा वेट बोलेटें जिडाब बूलते में आप लोग तो अलफा वेट का मतलब होता है अक्छारमाला अक्षर माला, अल्फावेट का मतलब होता है, वर्ण माला, राइट, वर्ण माला, और अल्फावेट का मतलब होता है, लेंग्वेज, अब बताओ, कि हम लोगों को वर्ण माला से स्टार्ट करना चाहिए, या लेंग्वेज से स्टार्ट करना चाहिए, या लेंग्वेज से स एक language है, इंगलिज एक alpha weights है, यानि एस लगाएंगे, तो यह language हो जाएगा, इसलिए एक एक word को सुधार करके आपको बोलना है, तो alpha weight, अक्षर माला, वर्ण माला, तो alpha weights नहीं पढ़ेंगे हम लोग, क्या पढ़ेंगे, alpha weight, यह से start करते हैं हम लोग, alpha weight से, रही बात, से पढ़ते हो, A, B, C, D, E, U, V, W, X, Y, Z, आप अराम से एक ची मैं पहारा हूँ आपको, अब दोखो, A, E, I, O, U, इस सारे के सारे, आपके यहां से हैं, A, B, से लिकर D तक, देख रहो, A, B, C, D, E, F, G, S, ले कहां तक, जेट तक, इस सारे सारे alphabets हैं कि नहीं, इसारे ब वहल्स कहते हैं, यह मैं उन भायुख बना रहा हो, जो क्लास वन Мैं वो भी सिखेंगे, जो क्लास ग्रेड गरेएं वो भी सिखेंगे, जो एकिसा गिजाम की प्रहरी कर रहे हैं, वो भी सिखेंगे, तो हमने कहा, alphabets है वयल्स हो गया, रिष्ट पार्ट को आप क्या कहते ह अब यहां डबलू और वाई यह दो लेटर है राइट सबको दिख रहा है तो डबलू और वाई यह दो लेटर को हम कि सेमी वाईल्स कहते हैं कि सेमी वाईल्स कहते हैं कि सेमी वाईल्स कहते हैं अब यह तीन तरह हम उनों को जानना है वाईल्स कॉंसोनेंट एंड सेमी वाईल्स अब मैं आपसे जाना चाहता हूं कि वाईल्स कॉंसोनेंट एंड सेमी वाईल्स इन में अंतर क्या है तो आपको की आपको पढ़ना चाहते। ए ऐस हो लिए क्या होता प्रहते हो इंधो लोगर है टो आपने बचपन से अप धी कहते हो गवरी पंच बाइन पर धोगे गोवेल 5 होता है अपने बेटे को पर भी पूछा किया अगर शेटा बच्चा आप से पूछ लिया कि अंकल, पापा, यह भावेल पांच क्यों पहा रहे हो, इसका काम क्या है, क्या आपके लाइफ में भावेल का को यूज हुआ है, नहीं न, कभी आपने गुड लिखा हो, कभी आपने गुड लिखा हो, क्या आपने सोचा है क्या, कि इसमें दो भावेल होता है, नहीं न, क्य आपसे बात कर रहा हूं और यहां दे दो. आपने समझा अहां लिख लिख लिखा रहा ह। आगे बर्गते हैं. अब मैं बात करों कि वावल्स किसे लिए बनाए? तो बावल से अर्टिकल अन के लिए. याँनि कि अर्टिकल अगर ए और एन नहीं होता तो फिर हम लोग वाविल कॉंसेंट पहते ही नहीं क्यों भाई आप जब छोटे बच्चे थे अपने दादा जी अपने पापा अपने मुहले से पूछो वहापे क्या कहा होगा कि भाई वाविल के पहले एन लगाना बोलो ऐसा प्रहा था नहीं प्रहा थ यहां पर कॉंसेप्वर हो गया तो लोगों ने कहा कि आ आ प्रहले एं लगाना या भी गलत हो गया आप लोगों पढ़ना पढ़ेगा साउंड यानि कि यह वावल्ब है क्या चीजज को बना है इसका साउंड क्या है उसकी में बात करता हूं तो सबसे पहले हैड़ी बनाई आप पढ़ने का मतलब हर भारत को सिखाए हर लोग को सिखाए है sound की बात मैं कर रहा हूं आपके साथ फटा फट देखिए sound की बात कर रहा हूं यहां पर हमने बनाया sound इसे कहते है vocal cord यह आपके teeth हैं यह आपके tongue हैं यह आपके lips हैं олет अब जाए दान दो हमने कहा कि meaningful heard theング a vocal cord ज भी तुमिन यहां से भार बोलते हो बहलु जो भी तो उसे तुम vocal sound का सकते हो नय acronym vocal sound जो भी तुमिन से भाहर निकाल से भार निकालतिे हो उसे क्या दो vocal sound. और vocal sound से पहले article N लगाना अभी बोल कर दिखाऊंगा. फिलाल कर जान लो. यानि हमें चहाँ किया later or later that pronouns be the help of vocal cord. यानि वा लेटर जो vocal cord अहां से निकले उसके पहले article N लगाना कैसे निकले का भी बताऊंगा. पहले फिलाल जान लो क्या later that pronounce, with the help of vocal cord, it takes the article and, यह वोकल sound, से पहले article क्या लगाना, and लगाना, कुछ ऐसे letters होते हैं, जिनका pronunciation, lip से होता है, teeth से होता है, tongue से होता है, तेख है, tongue है, body से होता है, इस तरह के sound, जो निकलेंगे, उसे तुम कहना, consonant sound, और Consonant Sound के पहले Article A का प्रयोग करना, क्या अलगा नबच्छे? Article A पलस Consonant Sound, Consonant Sound, जिसका Sound लिप से हो, टित से हो, टंग से हो, बौडी काम करता हो, वहां एक अप्रयो करना, यह दो बात आपने लिख लिख लिए आपनिया से, स्कीन सॉट ले लिया, कॉपी कलम उतार लिया, आगे बर्च लिफड़ाफट, आगे लखते हैं, अब एक एक बास बन्ने का प्रयास करो, अब यहां पर मैं पुछ आपको सम्झाने का प्रयास करता हूं, बताने का प्रयास करता हूं, तब आप बेहतर सिख पाऊगे, कि हमने कहा साउंड की बात, चुकि हम लोग पढ़ रहे हैं, अल्फा भाविल, अल्फा बेट पढ़ रहे हैं, अल्फाबेट में क्या परें वहावल कंसुनेंट तो हमने था कि वहावल क्या शूंहित का निर्मान कैसे हुआ अभी हाँ पर हमने वर्ड्ड लिया झाल देहला राव से हमने व्र वड्ली एच अब बताओ एच प्योर कॉन्सॉनेंट है की नहीं बताना ज़िए प्यूर कॉं उसमें अंतर क्या है पहले मेरी तब देखो आप गौर से कोई भी लेटर जिसका परनेंसियेशन गौर्ड गिफ्टेड बाइ वोकल कोड यानि की बर्थ तिल देथ यानि जब आपका जन्म हुआ था और मिर्तु के समय तक बर्थ तिल देथ जन्म से लेकर के मिर्तु तक जो स परनेंसिये और वहीं पर आडिकल अहन लगाते हैं फिर समय तर देखो गोर से हमने कहा जिसका उचारण वोकल कोड से हो नई समझ माला तो हमने कहा कि जब बच्चा जन्म लेता है तो चिलाता है रोता है तो क्या बोलता है वोकल कोड एहां सोता है उसे पी नहीं पो सकता ज भॉय बोलका चाहिए लिफ्स अब है वाय फैना यहना यहनल इन इन इसनल उद पर आप अगर लुप इसे हम लोग बॉबल साउंड नहीं कहेंगे, इसे कहें कॉंसोनें साउंड, यह कैसा है, बॉड़ी काम कर रहा है, तो कुछ ऐसे साउंड हैं, जो अफ़र्टलेस होते हैं, और अफ़र्टलेस हो, तो वहा एं लगेगा, जिसमें अफ़र्ट लग जाए, इसमें इनर्जी लग जाए, वहाँ पर A लगाते हैं, कैसे, अब देखो, H-O-U-R, R, माउथ खोलो, R, R, तो पहेंगे पूरा साउंड पहले बाला, अब इसको बोलते हो, हार, हार, हार नहीं बोलते हैं, क्या बोलते हैं, N-R, तो N क्यों लगाया भाई, क्योंकि R, आवर, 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 आ अब देखो, यहाँ बोला हमने, होर्स, होर्स, यहनि होर्स बोलने के लिए, यह चोक कर रहा है, यह भी काम कर रहा है, बोडी भी काम कर रहा है, R, होर्स, R, होर्स, R, होर्स, तो क्या लेगा, यह लेगा, रटना नहीं है, साउंड, रटना मारोगे, भूल जाओगे, बट यू से पहले हवाशन नहीं आएगा कॉंसेप्स एफिको यूश लिखामने अम्ब्रे corazón हुआ आधर यूश लिखामने यूनिभर सिटी कोई ची दुन्या में अफ़ाद नहीं है लंगोज नहीं भी अफ़द साउंड पले का अम्डरेला अम्डरेला युईं तो ए expedition यूँ तो मिल्बजिबर्स आई निए समय लगाएंगे यहां यह लगा देंगे ते युद्टिर क्या जागा ए और देखो हमने कहा यहां पर साउंड लिया ओ अब ओसलिखा हमने दो चीज एक लिखा ओर एंज अवेक लिखा हमने अभी हाल में पुछा है आईस में वन पर चीज एक भी हमने और इंज और इंज ओर फॉररिंज और इंज क्या लगाें यहां अंई यहां कोवन तेहां क्या लगा एप सिक भाहर को और देखो वी इङ को लगाए कि नहीं है मैं आप संवेंटिवर उसी हाथ कि अको आपको अप झालीफेंट से क्या लिख्या लैप YOUR उता मर्ह इम कि या पोड़र व्रिसह क्या लगांगे अउन कि आप की यॉर्फेन फोड़ो से मैघ करतेड हैंव खुल जो boy, say fan, say pain, अब उतो इस दो boy, boy, pain, fan, सब में बोड़ी काम कर रहा है, सब में आर्टिकल ये लेगा, तो यहां तुझ ऐस बास सुझना आगया, कि सब ए कहाँ लेगा, अन कहाँ लेगा, यह तुझ आज़ा आगया, अब कॉंसेट है, कि भाई कुछ extra dish check करते हैं कुछ extra काम करते हैं हम लोग पह रहा है Alphabate और Alphabate मुझला Burn malah अब Burn malah की बात कर रहे है तो extra concept क्या का सकता है उसकी बात आफ देखे अब यहाँ पर concept number next देखे कि हमने कहाँ बटा जैसे दो example लिखा यहां पर हमने लिखा This is a ass दूसरा कहा This is an ass अब आप बताओ कि right कौन है Which one is that? This is a ass right है This is an ass right है तो आप कहोगे Of course अरे गलत है और यह सही है अगर मुझे कहा तो मैं तो समझ गया लेकिन अगर कोई छोटा बच्चा तुमसे यह पूछ लिया कि भाई यह गलत क्यों है तो तुम कहोगे कि भाई यह दुको भाविल है भाविल से पहले एन लगाते हैं तो कहाँ अगर सभी तो रटा मारा हो गया चाहे मैं प्रहा हूँ चाहे कोई और प्रहा है तो साइंटिफिक एप्रोच आपने क्लास नाइंथ में पहा होगा कि जब कोई ओवर ब्रीज पूल पर साइंस लिखा रहा हूँ जब कोई पूल पर व्यक्ति समान गती से चलता है तो उसे कहता है उसे मना कियाता है कि आप एक कदम से कदम मिला कर ना चलें जब कई पूल पर कोई ब्यक्ति जाता है जब कोई आदमी गुजरता है एक आदमी नहीं हजारों लोग चाहांries पूलिसमैन गुजरता है तो समान गती से चलने के लिए मना किया जाता है क्योंकि अनुनाधता है को कोई फ्रिक्वेंस निकलता है आप बेहतर जानते होंगे पढ़ते होंगे तो तो उस पूल को तुटने का डर होता है अगर एक समान गती से चला जाए तो तो ख़्याता कि भाई आप आराम से चलिए ऐसा आपने परहा होगा सिखा होगा खेरेने भी अब यहां पर ध्यान दो कि उसी प्रकार अगर साउंड ए साउंड क्या हो गया एक साउंड कुछन का है से वोकल कोड से यहां भी देखो आता है वोकल साउंड तो वोकल साउंड वोकल साउंड आलवेज रॉंग होता है एक वार डबल वोकल कभी नहीं होता क्योंकि डबल वोकल से वोकल कॉड में प्र आदा यूज करोगे तो बैठ जाएगा बैठने के मतलब फस जाएगा प्रोबलम हो जाएगा बिमारी हो जाएगी फस जाएगा बोल नहीं पाओगे अब आज प्रोबलम होगा अर्युटिंग मैं पॉइंट तो हमने कहा वोकल साउंड प्लस वोकल साउंड रॉंग अब देखो भॉकर बोल के इस इज अन आस इघुज अट बोल राइट वूक नहीं वा तो इस तरह से सांठीश लिए अम्बेला दूनेद ब क्यों टैलिफेंट देशल पाई आप से पुछनाओ कूं नहीं नटीफुण शाट पूशन पूरताइगा और फोसी आपका यूर努लन और दूसा इरतंग करेगा आपको ए है आई और ए चार लिटर तंग करेगा कैसे भाई अब देहां दो है पे हमने का वाई से बनाया हमने यह अब आप से कहा कि बोलो यह से पहले क्या लगाओगे हाँ ठाओ मुवाइल जख रहे हो आप लो हाँ ठाओ कितने लोग ए लगाओगे बोलो एयर एयर लगाने लगाले तो किन अलगाना गलत होगा और ए तुम्हारा अंसर हो जाएगा क्यू सर तो ध्यान देना लिख लो इसकाव भी लिखो डबलू और वाई से दुनिया का कोई सब्दा स्टार्ट हो और अगर आर्टिकल ए न का चुनाब करना हो तो सिर्फ आर्टिकल ए लगाना इफ एनी वोर्स देट स्टार्ट बिदा हेल फॉफ डबलू और वाई य। दों ट्राइट टुछ देरियल सांट अव दीवर्ड इंशुड एडटिकल अल्ली ए डबलू और वाई से दुनिया का कोई सब्सुरू हो इफ यू वां तो एड लिख लिए सबने अगला इसको वीडियो को बार-बार लिख लो पॉस करके बार-बार लिखो याई और ए इसका भी लो कि इफ एनी वोर्ट्स डैट स्टॉट्स भी एलप ओफ ए और आई आई और ए इन डाट केश यू शुड एड़ आर्टिकल ओनली एंड इसके साथ हमे और एसे स्टार्ट हो तो उसके पहले साउंड बांट चेक ना करो फंस जाओगे आर्टिकल हमेंसा एन लगाओ फिक्स आजी बन आजी बन डरने की बात नहीं है डबनू वाई से कोई सब शुरू हो आर्टिकल हमेंसा यह लिखो जैसे यह रहे हमेंसा एयर होगा यह लोग वूडेंचेर हो हमेंसा यह लएगा यहां तक बात समझ में आया सबको इस तरह से एक एक पार्ट हमने क्या परहा है आज अल्फावेट एक कौन सा पार्ट था पार्ट वन था तो अल्फावेट में क्या चिखा भॉवेल इस तीज़ को आप लिख लें लिख करके मित्रों स सेर करें और करकर के मुझे कमेंट करें और बैसी क्लास कैसा लगा इसमा बजे क्लास अपार्ट वन दिया हूं पार्टू दोंगा पार्ट्री दोंगा इस तरह से पूरे rebellion को आप देखें और हर बच्चे को इसको सेर करिए और बहुत बाहत करício सकें हो झाल झाल